बकरी पालन ने उन तमाम पुरानी बातों और गलत धारणाओं को दरकिनार करते हुए आज Goat Farming business को बहुत ही अच्छे रोजगार के रूप में स्थापित कर दिया है। और दोस्तों यही कारण है कि आज समाज के वैसे वैसे लोग, प्रतिष्ठित लोग कहिए, हाई प्रोफाइल जॉब वाले लोग कहिए, जो भी हाईली एजुकेटेड लोग हैं, वो लोग भी इस रोजगार में इंटरेस्ट ले रहे हैं। और ये दिखाने में आया हूँ एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट जो कि अभी निर्माणाधीन है, गोरखपुर ज़िले में हूँ और उत्तर प्रदेश में ये कौन सा गांव पड़ता है वो हम सारी बातें करेंगे। लेकिन उससे पहले एक बहुत ही स्मार्ट सॉफ्टवेयर इंजीनियर से मैं परिचय करा दूं। सर नमस्कार।
नमस्कार।
तो भाई देख लीजिए, सॉफ्टवेयर इंजीनियर और कोडिंग करते हैं, प्रोग्रामिंग करते हैं और घंटों में ना जाने सर कितना माल बनाते हैं। आप कहाँ बकरी पालन के चक्कर में पड़े, ये कैसे हुआ?
एक्चुअली कोविड के बाद मैं यहाँ आया था, तो घर में हमारे पिताजी थे, वो बोले कि कुछ इधर ही करो, इकलौते हो दूर चले जाते हो।
जी। हम्म। अच्छा।
तो मैं अभी ये Goat Farm एक बिजनेस के तौर पे किया और साथ में अपना कुछ फ्रीलांसिंग वगैरह का भी काम करता रहता हूँ।
जी जी। फ्रीलांसिंग करते हैं भाई।
जी।
फ्रीलांसिंग में सॉफ्टवेयर डेवलप करना, ऐप डेवलप करना, वो भी बड़े अच्छे अच्छे, तो सर का बहुत ही मतलब ऊंचा इनकम वाला काम है। तो आपको लगता है सर कि उस इनकम की बराबरी आगे हो सकती है इसमें?
आ, ये तो टाइम ही बताएगा और क्यों नहीं कर सकते हैं, अगर अच्छे से कोई चीज़ भी किया जाए तो वो हो सकता है।
जी। जी जी। जी।
बशर्ते एक चीज़ ये है कि मैं अब यही कहूँगा कि मेरा बिजनेस ही मेरा रोज़गार है। मैं सॉफ्टवेयर में क्या डेवलप कर रहा हूँ वो दुनिया को बाद में दिखेगा।
हम्म।
अब मेरी पहचान यही है कि मैं एक बकरी पालक हूँ।
जी वाह, क्या बात है। तो ये पास हो गए, कम से कम आपने जो है उस चीज़ों को इस चीज़ से कनेक्ट नहीं कर रहे हैं, ये आपका एक नया रूप है किसान वाला और जबरदस्त।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी।
कितना स्पेस में सर ये बन रहा है?
आ, जैसे शेड एरिया हमारा लगभग ग्यारह हज़ार स्क्वायर फीट है, जिसमें हमारे लेबर्स रूम और ऑफिस और स्टोर रूम नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म।
इसके बाद लगभग हमने एक एकड़ स्पेस फ्री रखा है इनके आ, मतलब आराम करने के लिए, टहलने घूमने के लिए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इसके बाद लगभग सात से आठ एकड़ है चारा प्रबंधन के लिए।
अच्छा, यानी कि टोटल कितने हो गए एकड़ में बात करें तो कितने एकड़ में ये टोटल आपका प्रोजेक्ट चला जाएगा?
जी। नियर अबाउट आठ से नौ एकड़ तक, नौ एकड़ तक ये चली जाएगी।
आठ से नौ एकड़ में ये चली जाएगी। और आज Sudhir sir के साथ भी पहुंचे थे इनके प्रोजेक्ट को देखने के लिए, क्योंकि काफ़ी बड़ा है इस ज़िले में, मुझे लगता है कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट डालने वाले पहला सिंगल।
पहला पहला प्रोजेक्ट मेरा है और जो धन्यवाद धन्यवाद।
चलिए, बहुत बहुत शुभकामना इसके लिए। जी। और अभी शुरुआत हुई है, कुछ बकरियां अभी इन्होंने लाया है यहाँ पे सीखने के पर्पज से।
जी जी जी, सीखने के पॉइंट।
तो ये अभी सत्तर अस्सी बकरियां हैं आपके पास।
जी हाँ, लमसम है।
अच्छा, तो मोटिव क्या होगा इस फार्म का, मतलब यहाँ से आप कैसे व्यापार खड़ा करेंगे, क्योंकि इतनी पूंजी लग रही है, तो आगे क्या योजना क्या है आपकी?
जी। योजना तो अब अभी से योजना कमिट करना थोड़ा सा टफ होता है।
फिर भी कुछ तो सोचा होगा।
हाँ,
जैसे उसमें कोई दिक्कत नहीं, इम्प्लीमेंटेशन जो होता है थोड़ा सा उसमें वक्त लगता है।
जैसे आ, मैं उन लोगों को जो थोड़ा सा ब्रॉड माइंडेड नहीं है, मैं उनको बकरी पालन में लाना चाहता हूँ और साथ में उनको ये बताना चाहता हूँ कि आप खुद का अपना काम बजाय किसी नौकरी के आप उससे ज़्यादा इनकम जनरेट कर सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। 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 हम्म।
जैसे कि अगर हम लोकल में मार्केट की बात करें तो एक ह्यूज मार्केट है, लगभग इंडिया के खपत के हिसाब से लमसम फाइव मीट्रिक टन है, बट फाइव मिलियन टन, और यहाँ का उत्पादन मुश्किल से दो मिलियन टन है, तो बहुत ज़्यादा डिमांड है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म, बहुत डिमांड है अभी, सप्लाई कम है,
इसके बाद सप्लाई कम है तो जाहिर सी बात है एक अच्छा स्कोप है।
बहुत अच्छा स्कोप है। जी।
इसके बाद भी अगर बाहर का मार्केट टारगेट किया जाए तो एक्सपोर्ट में काफ़ी अच्छा इसमें रिजल्ट रहता है।
हम्म, ये ब्रो जी। हम्म, एक्सपोर्ट में पैसे भी ज़्यादा मिलेंगे।
जी बिल्कुल, पैसे भी अच्छा मिलेंगे और उसमें क्वालिटी थोड़ा सा बेहतर रखना पड़ता होगा और थोड़ा सा जो उनका लेवल है, जो मतलब उनकी क्वांटिटी है, वो थोड़ी सी ज़्यादा और कंटिन्यू होनी चाहिए।
हाँ जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो उसके लिए मैं आसपास के किसानों को जागरूक कर रहा हूँ कि भाई आप लोग भी आए, इसको करें, एक अच्छा इनकम जनरेट करें।
हम्म। हम्म हम्म। जी।
इनकम के साथ साथ आपका लाइफ स्टाइल वगैरह सब चेंज होगा।
हम्म हम्म हम्म।
किसी समय में कहा जाता था कि पढ़ोगे लिखोगे नहीं तो बकरी चराओगे, लेकिन आज के समय में पढ़े लिखे हो तो ही बकरी चरा पाओगे।
जी जी। <laughs> जी। जी। चलो सही बात है, नॉलेज की ज़रूरत है।
जी बिल्कुल, बिना नॉलेज कुछ नहीं हो सकता।
जी और ब, जी बता दूं कि सर आपने ट्रेनिंग भी लिया है Sudhir sir से, और संजय गुप्ता जी आपके बहुत मददगार भी हैं।
जी, Sudhir sir से भी लिया है। जी हाँ हाँ हाँ।
संजय गुप्ता जी की वीडियो आप लोग देख ही चुके होंगे, गोरखपुर में उन्होंने भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया।
जी बिल्कुल।
और देखिए एक जब अच्छा परफॉर्म करता है तो दूसरे खिलाड़ी का हाथ पकड़ के जो है उससे भी करवाता है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो चलिए वो लोग भी आए हुए हैं। Sudhir sir की थोड़ी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई, मैं कैमरे पे उनको नहीं ला पाया।
जी।
सर जानते हैं कल से उनकी तबीयत बहुत बिगड़ी हुई है, तो थोड़ी सी बात करेंगे इस प्रोजेक्ट के बारे में कि सर ये जो टोटल बकरी यहाँ पर रखेंगे आप, तो ये प्रोजेक्ट में कितना मैक्सिमम संख्या आप आ, करेंगे?
जी। आ, जैसे ये मदरबोर्ड 500 रहेंगी और 25 ब्रीडर रहेंगे, और उनकी संख्या हमको लगता है कि एक साल में अगर सब सही रहा, मतलब मानक पे, जो कि होता नहीं है बिजनेस में, अप डाउन्स लगे होते हैं उसमें, तो ये संख्या लमसम 2000 बकरियों के आसपास का होगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी उसमें अप डाउन्स लगे रहे हैं। जी।
तो ये पूरा मदरबोर्ड और किट्स लेके 2000, हाँ मतलब एग्जैक्टली एग्जैक्टली
जी अचानक नहीं होगा, लेकिन जो ग्रोथ होगी आगे चल के दो साल तीन साल में, क्योंकि ब्रीडिंग पर आने पर बहुत चैलेंजेस भी है, चूँकि अभी तो शुरुआत कर रहे हैं तो बहुत सारी चीज़ों को आपको आपकी भी जानकारी नहीं है।
जी। पता ही नहीं था, कहीं थ्योरेटिकल था ही नहीं वो, और प्रैक्टिकल तो लाइफ ही अलग होती है, बिल्कुल कोई सोच ही नहीं सकता कि क्या से क्या होता है।
<laughs> जी। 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 जी।
तो उसके लिए भाई कहना यही होगा कि जो Sudhir sir कहते हैं, आप कुछ लाइए, उसको पहले पालिए, सीखिए, उसके बाद ही आइए, अचानक ह्यूज अमाउंट के साथ मत आइए, नहीं तो फिर दिक्कत होनी है।
जी। हम्म हम्म हम्म। 2025 तक ये रेडी हो जाएगा।
आ, हाँ कह सकते हैं इस साल के अंत तक, हाँ मतलब फरवरी मार्च तक फुल फेज, हाँ हाँ ऑलरेडी।
हम्म। धीरे धीरे बकरी तो आप सर खरीद ही रहे हैं, अ, अच्छी बकरी जो है कोशिश रहेगी कि खरीदें, क्योंकि बकरी खरीदना भी एक चैलेंज का काम है, क्योंकि आप जाके मार्केट से व्यापारी से तो खरीदेंगे नहीं, किसानों से यहाँ ले रहे हैं।
एग्जैक्टली। नहीं, यहाँ पे यहाँ पे मैं आपको एक रिसर्च बताना चाहूँगा।
हम्म हम्म
यहाँ पे होता क्या है कि जो बकरियाँ इन्फेक्टेड हैं किसी भी दूसरे स्टेट की, तो वो क्या करते हैं कि एक दलाल टाइप का आदमी होता है, वो सारे कलेक्ट करते हैं और वो लाते हैं मंडी में, मंडी में दे देते हैं।
हम्म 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 हम्म
इसके बाद होता क्या है कि हम जब मंडी से ले आते हैं तो वो विदाउट वैक्सीनेशन होती हैं और इन्फेक्टेड होती हैं।
हम्म हम्म हम्म
इसके बाद भी एक और भी यहाँ पे रैकेट चल रहा है, वो करते क्या है कि वेट जो मतलब उनको वेट जब काउंट करवाना होता है तो बड़ी बकरियों का करवाते हैं एट्टी के जी तक का, कि नंबर्स ऑफ किड्स काउंट करवाना होता है तो वो ब्लैक बंगाल का करवाते हैं।
हम्म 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 अच्छा।
और टाइमिंग जब क, क, मतलब काउंट करवाना होता है तो वो इस गैप में जो एक किसान है वो पड़ के रह जाता है, क्योंकि भाई बड़ी जानवर है वो पहले तो इन्वायरमेंट में सेटल नहीं होंगी, और अगर सेटल हो गई तो साल में एक बच्चे देंगे, और फिर 80 केजी का यहाँ का मार्केट है नहीं, तो ये एक रैकेट है।
हम्म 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 सेटल नहीं हो। हम्म हम्म जहाँ बड़ा फायदा होता है वहाँ बड़ा खपा देते हैं।
एग्जैक्टली, तो उत्तर प्रदेश में एक रैकेट ये चल रहा है जो मैंने महसूस किया, ये व्यक्तिगत मेरा राय है।
चलिए। जी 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 चलिए, बहुत बढ़िया, यानी कि घुस रहे हैं इस बकरी पालन बिजनेस में।
जी
तो जब आदमी इन करता है तो सारी चालाकियां जो है पता चल जाती हैं।
जी जी।
तो अभी यहाँ पर जो है सर आ, कितने स्टाफ वगैरह, अभी तो शुरुआती दौर है चूंकि बकरी ज़्यादा नहीं है, कितने रखे हुए हैं?
अभी मेरे पास चार स्टाफ है, दो परिवार है, और ये लोग ठीक हैं, अभी ट्रेन तो नहीं थे, ये लोग दूसरा काम करते थे, लेकिन धीरे धीरे इनको ट्रेन किया जा रहा है।
हम्म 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 जी, क्योंकि स्टाफ को भी ट्रेन करना बड़ा जरूर जरूरी है।
जी एग्जैक्टली, ये चार लोग ट्रेन हो जाएंगे तो मेरे पास पांच रूम है, मेरे पास दस का स्टाफ होगा।
हाँ हम्म जी, ये सब स्टाफ के कमरे बनवाए हुए हैं आपने।
तो जी जी जी, अभी फ़िलहाल मैंने इसमें एक्सपेरिमेंटल तौर पे जो बकरियां रखे हैं लाए हैं, तो इस वजह से इसको पार्टीशन कर दिया गया है।
आइए थोड़ा सा दिखाते हैं। जी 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 देखिए ये स्टाफ कमरा है, लेकिन यहाँ पर जो है बड़ा अच्छा लगा मुझे देख करके कि सर बच्चों के रहने की व्यवस्था, ये देखिए भाई कितना अच्छा चौकी पे चारों तरफ से कपड़ा बांध करके और बड़ा शानदार तरीके से यहाँ पे कर दिया है। यहाँ पे ये जो बच्चे हैं सर कितने दिन के हैं?
आ, ये दस दिन से पंद्रह दिन तक के हैं।
दस दिन के, पंद्रह दिन के बच्चे हैं।
जी
वाह, बहुत बढ़िया। तो यहाँ जो है अभी स्टाफ चूँकि कम है तो अभी फ़िलहाल इसमें आप बकरी भी रख रहे हैं, है ना?
जी, अभी इसमें बकरी ही है, स्टाफ मेरा उधर जो ऑफिस के लिए बना रखा है मैंने जी, उसमें अभी स्टाफ रह रहा तो अभी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी। अच्छा अच्छा, उधर ऑफिस है। अच्छा, तो अभी काम चल ही रहा है। हाँ, कितना निवेश हो रहा है सर आपका यहाँ पे?
आ, इसमें नियर अबाउट एक करोड़ एटी नाइन लाख हो रहा है, मतलब नब्बे लाख के आसपास, एक करोड़ नब्बे लाख के आसपास।
जी। हाँ, मतलब दो करोड़, दो करोड़ मान के चला जाए, दो करोड़।
जी हाँ।
उसमें जैसे कि आपने ये बात की योजना की, सरकारी योजना, सरकार कितना मदद कर रही है?
आ, सरकार जो है इसमें उसका मिनिमम होता है एक करोड़ का प्रोजेक्ट, वो वेरी कर सकता है, आप ऊपर जा सकते हैं अगर आपका वो मानक से ज़्यादा हो रहा है तो, बट मैक्सिमम सब्सिडी इसमें पचास लाख रुपए हैं।
हम्म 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 हम्म
और ये डिपेंड करता है अप्लीकेंट की प्रोफाइल पे कि उसकी सब्सिडी दिल्ली गवर्नमेंट कितना अप्रूव करती है।
हम्म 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 अच्छा।
तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप 500 का प्रोजेक्ट लगाएं तो आप, आपको 50 लाख ही सब्सिडी मिले।
हम्म
फॉर एग्जांपल मैं ही था, चूँकि मेरा पहला एप्लीकेशन था यहाँ गोरखपुर मंडल से, या आसपास के चार पांच जिलों में, तो मेरी लगभग अच्छा खासा, अब मतलब यहाँ मैं डिस्क्लोज नहीं कर सकता, बट टू डिजिट में सब्सिडी डिस्कनेक्ट कर दी गई, उसको माइनस कर दिया गया, क्योंकि मेरा जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट था वो परफेक्ट नहीं था।
हम्म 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 हम्म। जी जी। हम्म हम्म हम्म। अच्छा। अच्छा। अच्छा, थोड़ा सा आज हमारे वैसे आप जैसे जो लोग हैं, जो हाई प्रोफाइल के लोग होते हैं, जिनके पास पैसों की कमी नहीं है और बड़ा प्रोजेक्ट डालना चाहते हैं, तो सरकार की मदद से वो भी अगर चाहेंगे भाई 500 बकरी का प्रोजेक्ट लगाना, 200 बकरी का प्रोजेक्ट लगाना, तो इनिशियल कैसे उनको स्टार्टिंग लेना चाहिए, कहाँ पर जाना चाहिए, क्या करना चाहिए, वो थोड़ा सा तो चूंकि आप इस प्रोसेस से गुजरे तो ज़रूर बताइए।
जी। जी, मैं तो <laughs> ऐसे में पहले तो उनको एक डीपीआर की ज़रूरत पड़ती है, जिसको प्रोजेक्ट रिपोर्ट कहा जाता है नॉर्मल लैंग्वेज में।
अच्छा। हम्म।
वो आपका सीए बनाते हैं, उस पर ही ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि अगर उसमें कमी हुई, आपके नेशनल लाइव स्टॉक मिशन के गाइडलाइन के अकॉर्डिंग अगर वो प्रोजेक्ट रिपोर्ट नहीं है तो उसमें आपकी सब्सिडी कटने के चांसेस होती है।
हम्म। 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 हम्म।
तो थोड़ा उसको केयरफुली बनाएं आप, लोकल किसी से भी मत प्रेफर करें।
हम्म। और ये नए वाले के लिए ही एप्लीकेबल है, पुराने वाले के लिए नहीं है?
जी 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 जी, क्राइटेरिया पहले मैं बता दे रहा हूँ।
हम्म।
इसमें पांच स्कीम है, सौ का, दो सौ का, तीन सौ का, चार सौ का, पाँच सौ का, सब पे दस दस लाख रुपए सब्सिडी है।
जी जी। जी जी। जी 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 जी, बोलते जाइए।
और ये आपके प्रोजेक्ट पे ही डिपेंड करेगा कि आप कितने का करना चाहते हैं।
अच्छा।
इसके बाद जैसे जैसे सब्सिडी है, जैसे जैसे प्रोजेक्ट है, उसके हिसाब से उनकी रिक्वायरमेंट है।
हम्म।
कट ऑफ का सबसे पहला रिक्वायरमेंट है कि आप नए बकरी पालक होने चाहिए, आपके पास रनिंग में ना हो।
हम्म। हम्म।
दूसरा, आपका कंस्ट्रक्शन शेड वगैरह पहले से नहीं होना चाहिए, आपको नया बनाना है। और तीसरा जो सबसे बड़ी बात है कि कुछ भी मतलब ये गवर्नमेंट सुविधा आप ना लिए हों पिछले कुछ वर्षों में, परिवार का कोई भी मेंबर, अगर ये तीन क्राइटेरिया फॉलो कर सकते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म। अच्छा।
अप्लाई करने के लिए डीपीआर चाहिए होगा, जिसका प्रोजेक्ट रिपोर्ट का जिक्र हमने किया।
और अपनी ज़मीन भी चाहिए होगी क्या, कि ज़मीन आप लीज पे ले सकते हैं?
ज़मीन इसमें जैसे प्रोजेक्ट के हिसाब से ज़मीन होनी चाहिए।
हम्म।
अगर ज़मीन आपका जिस पे सेट बनाना है तो सारे लीज हो सकते हैं, लेकिन बैंक के रिस्पेक्ट में जब आप लोन के लिए जाएंगे तो वहाँ पे ये ज़रूर एक बार मानक होता है कि भाई दूसरे की ज़मीन पे कंस्ट्रक्शन के लिए बैंक एग्री नहीं करती।
हम्म। अच्छा।
तो बैंक भी फ्री हैंड है, तो वो एक बार ये कहती है कि भाई जो सेट बनाना है वो तो आपकी हो, बाकी का आप लीज पे ले सकते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो ये एक ट्विस्ट है, बट एनएलएम के गाइडलाइन में ऐसा कुछ नहीं है कि आपके पास ज़मीन आपकी खुद की होनी चाहिए, लीज एग्रीमेंट भी होना चाहिए, चल जाएगा उससे।
हम्म। हम्म। अच्छा, पैसे जो मिलते होंगे अ, तो वो किश्तों में मिलते हैं सर?
जी, दो किस्तों में मिलेंगे।
दो किश्तों में मिलेंगे।
जी, एक ये डिपेंड करता है फाइल अप्रूव, एक्चुअली पहले उसके पहले फाइल की प्रोसेस आप अप्लाई करते हैं तो वो आ, लखनऊ जाता है, वहाँ से अप्रूव होने के बाद सीवीओ के पास आता है, सीवीओ विजिट करके भौतिक सत्यापन करता है, फिर वो रिपोर्ट लखनऊ जाती है, उसके बाद फिर वो बैंक को फॉरवर्ड करता है और बैंक को फॉरवर्ड करने के बाद प्रॉपर सैंक्शन लेटर चाहिए होता है जो बैंक ही अपलोड करेगा उस पोर्टल पे।
कितना ड्यूरेशन रहता है, आपको कितने दिन के अंदर कर लेना? हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। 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 अच्छा। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वहाँ से अपलोड होने के बाद एसएलईसी की बैठक होती है लखनऊ में, उसमें आपकी फाइल भौतिक रूप से पहली प्राथमिकता एसएलईसी में कंफर्म होता है, तो दूसरे चरण में सीसी में जाती है दिल्ली गवर्नमेंट।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
एक्चुअली वही मेन बॉडी है, वहाँ पे डिसाइड किया जी, वहाँ से फिर डिसाइड होता है कि आपको कितनी सब्सिडी आप एलिजिबल हैं, कितना दिया जाता है।
अच्छा, फाइनल वहीं से होता है।
और उसमें कस्टमर से कोई रिलेशन नहीं होता, वो फाइल देखते हैं, ऑन द स्पॉट डिसीजन लेते हैं।
हम्म। अच्छा।
वो डिसीजन लेने के बाद फिर वो एक नोटिफिकेशन आपके बैंक को दे देंगे, एक लखनऊ दे देंगे, तब फिर आप डिसबर्स करवा सकते हैं लोन को और अपना कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं।
हम्म।
इसमें 25 परसेंट से पैंसठ परसेंट आप कंस्ट्रक्शन जब कंप्लीट कर लेते हैं तो फिर से आपको भौतिक सत्यापन के लिए सीवीओ को बुलाना होता है, वो एक फॉर्म भरते हैं, फिर लखनऊ से एक फॉर्म भरा जाता है, फिर दिल्ली गवर्नमेंट को भेजा जाता है। दिल्ली गवर्नमेंट उसको क्रॉस वेरीफाई करने के बाद पहली सब्सिडी जितनी भी पास हुई है उसका 50 परसेंट सिडबी को अलॉट करती है कि आप दे सकते हैं। फिर सिडबी उस बैंक को, रिस्पेक्टेड बैंक को देता है, फिर उससे आपको पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है।
हम्म।
मतलब वो पहली सब्सिडी जो भी आपका आ, नहीं मैंने एक लिया है अभी, आ, मेरा कंस्ट्रक्शन कंप्लीट होने के बाद ही दूसरा के लिए हम एलिजिबल होंगे।
आप दोनों ले चुके हैं कि एक लिए हैं? अच्छा। अच्छा, दूसरा रिलीज होगा। जी।
तो अब मुझे अब पहली सब्सिडी मिल चुकी है, तो जो भी मेरा लोन अमाउंट था, जो भी मेरा कंट्रीब्यूशन था और वो जो सब्सिडी है पहली, इससे मुझे प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है।
हम्म। हम्म।
एक बार ये रनिंग फेज में आ जाएगा तो फिर हम सेकंड सब्सिडी के लिए एलिजिबल हो जाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। और ऐसे भी जो लोग इंटरेस्टेड होंगे इस तरह के प्रोजेक्ट डालने में तो ज़रूर हेल्प भी करेंगे सर।
बिल्कुल बिल्कुल, ये गोरखपुर में है, हमारे मुख्यमंत्री जी का शहर था हरनही,
कहाँ पर ये फार्म है ज़रूर बताएं एड्रेस। हम्म। हम्म। हर नहीं।
हरनही, ये वीर बहादुर सिंह जी की बात कर रहा हूँ मैं, पूर्व मुख्यमंत्री जी का।
अच्छा अच्छा। जी जी।
जस्ट उनके बगल में एक बघेला गांव है।
हम्म, बघैला गांव।
जी, तो यहाँ के हम निवासी हैं।
अच्छा।
अगर कोई भी कांटेक्ट करना चाहे प्रोजेक्ट के विशेष में तो मोस्ट वेलकम.
अच्छा। जी जी। हम्म हम्म। और अभी तो बन रहा है, लेकिन ये लग रहा है कि 2025 में जब बन के तैयार होगी तो गोरखपुर का ये बहुत अनोखा और सबसे बड़ा बकरी फार्म दिखने वाला है, क्योंकि इनके प्रोजेक्ट्स और भी हैं, अनंत हैं।
जी
उधर जरा दिखाएंगे कैमरा, वो जो ज़मीनें देख रहे हैं सब इन्हीं की है, अनंत हैं। <laughs> और आगे चल करके उसमें और भी चीज़ों को ये लगाने वाले हैं, करने वाले हैं, तो उसमें इट विल टेक टाइम, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा।
जी बिल्कुल
फिर दूसरी बार जब मैं आऊँगा आपके पास तो जब बन बन जाए तो सर ज़रूर इन्वाइट कीजिए।
आ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप इनवाइटेड रहेंगे और भगवान की दया से एग्जीक्यूशन अच्छा होगा।
जी जी। चलिए, शुभकामनाएं सर और बधाई।
बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्द फिर इसी तरह से किसी नए किसान के यहाँ, किसी नए एंटरप्रेन्योर के यहाँ। जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिएगा। अगले एपिसोड में होगी मुलाकात, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।